सत साहब, स्वागत है आप सभी का SunilRay official में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सदगुरु, सदगुरु के लेकर के मन में अभी के युग में जो है बहुत सारे इंसान की, मानव की मन में विकार हो गया है कि आखिर में साचा सतगुरु कौन है। हाल ही में जो बहुत सारे गुरुजन हैं उनकी करतूतों को देखते हुए, मद्देनजर देखते हुए और मानव का कहीं न कहीं ये भ्रमना हो गया है कि सारे ये जो गुरु लोग हैं मानव को भ्रमित कर रहे हैं और कहीं न कहीं शोषण करने की काम करता है। तो इसी को लेकर के आज विशेष चर्चा हम करने वाले हैं SunilRay official चैनल के माध्यम से। मेरे भाई बहन बहनों, आज की युग में, इस कलयुग में, घनघोर कलयुग में मानव मात्र को ये संदेश दिया है पूर्ण परमात्मा ने कि जब कलयुग 5505 वर्ष बीत जाएगा तब तब हमारे हंस संत मेरा फरमान लेके जाएगा और तत्व ज्ञान का जो है प्रचार प्रसार करेगा और मानव को सतभक्ति बता करके मोक्ष दिलाएगा। ये पूर्ण परमात्मा बंदी छोड़ कबीर परमेश्वर जी का काल के साथ वार्ता जो हुआ था वो के सारांश में बताया आपको। मेरे भाई बहन बहनों, ऐसे में सवाल उठता है कि साचा सतगुरु कौन? तो मैं आपको बता दूं, इस कलयुगी युग में साक्षर ज्ञान पूर्ण परमात्मा ने मानव को इसलिए दिया कि कलयुग में इतना संत और महंत और ऋषि बन जाएंगे, ढोंगी पाखंडी बन जाएंगे, जो कि सबके ज्ञान के आगे साचा सतगुरु वही होगा कि ये सभी को ज्ञान का जो है दबा करके और सत्य ज्ञान को, सत्य भक्ति को जो है आगे बढ़ाने वाला और सत भक्ति मानव को दिखाने वाला साचा सतगुरु का जो है वर्णन विशेष रूप से श्रीमद् भागवत गीता में किया गया हुआ है, जो कि श्रीमद् भागवत गीता में काल जो ब्रह्म जिसे कहते हैं वो अर्जुन को बता रहा है कि अर्जुन, सतगुरु के विषय में कहा है, तत्वदर्शी संत की विषय में कहा है और सहज से प्रमाण दिया है। वही प्रमाण आप सभी को आज दिखाते हुए साचा सतगुरु की जो है आज आप सभी का सामने प्रमाण पेश कर रहा हूं। मेरे भाई एवं बहनों, श्रीमद् भागवत गीता देख सकते हैं आप, देखिए पूरा अध्याय से लेकर श्रीमद् भागवत गीता की अध्याय नंबर पंद्रह श्लोक नंबर एक से चार में एक पूरा वर्णन किया गया है और कहा है कि अर्जुन, उल्टे लटके वृक्ष का जड़ से लेकर तना तक जो बता देगा वही तत्वदर्शी संत है। और आज के समय में इस कलयुगी युग में आप पता कीजिए, पता कीजिए आप कि एक जो ऐसा ज्ञान, ये तत्व ज्ञान, ये उल्टी लटकी वृक्ष की जड़ से लेकर तना तक बताने वाला संत कोई नहीं हुआ, इलावा बंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी की अतिरिक्त। मेरे भाई एवं बहनों, अभी भी समय है इस साचा सतगुरु पहचानने में। और यह तत्वदर्शी संत ऐसा संत है जो कि इनकी नाम और इनकी जो है नाम दीक्षा लेकर के भक्ति करने की तो बात बहुत ही अनोखी है। इनकी बारे में पूर्णतः जानकारी जान लेने मात्र से हमें बहुत किस्म का दुखों का निवारण होता है। ऐसे मानव हम इतने दुखी हो गया है अपने कर्म कांड के और पाप कर्मों की मार से कि मानव दर दर की ठोकरें खाता है, तरह तरह का बीमारियां रहता है। ऐसे में सच्चे सतगुरु वही होता है जो तुरंत अपने हंस को जो है लाभ देता है। और मेरे भाई एवं बहनों, बंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी महाराज एक ऐसा संत है कि लाखों आदमी का मृत शरीर, लाखों का कैंसर के कैंसर परमात्मा ने चुटकियों में ठीक कर दी है। और बड़ी बात यह भी है कि आज के समय में सारे विश्व में बंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी की जो है प्रचार प्रसार हो रहे हैं। उनकी लिखी पुस्तक Sant Rampal Ji Maharaj तत्वदर्शी संत की लिखी पुस्तक ज्ञान गंगा, जो कि अब तक यह ज्ञान छुपाया हुआ था और अभी के युग में पूर्ण परमात्मा ने यह ज्ञान को जो है प्रचार करने की आदेश दिया था, वह मालिक बंदी छोड़ Sant Rampalji Maharaj कर रहे हैं और अपने सारे हंस की सतलोक ले जाने की जो है प्रयास कर रहे हैं। अब कमी रह गया है कुछ तो हम सभी मानव को कि अपने साचा सतगुरु को पहचाने और उनसे नाम दीक्षा लेकर के सतलोक की प्राप्ति करे, सारे दुख सारे संकट को निवारण करे। मालिक से नाम दीक्षा लेकर के आजीवन मर्यादा में भक्ति करने से हमें पूर्ण लाभ मिलता है और सतलोक के भी प्राप्ति होता है। मेरे भाई एवं बहनों, गुरु जी कहते हैं कि मात पिता तो मिल जाही, लख चौरासी माही, सतगुरु सेवा बंदगी फिर मिलन को नाही। हमें कितना बार कुत्ते बने, कितना बार गधे बने, कितने बार बिल्ली बने, कितने बार राजा बने, कितने बार प्रजा बने, कितने बार देवता बने, लेकिन फिर भी हमें कुछ लाभ नहीं मिला, कुछ प्राप्ति नहीं मिला। क्यों नहीं मिला? क्योंकि हमें साचा सतगुरु नहीं मिला। लेकिन आज मेरे भाई एवं बहनों, हम इतने सौभाग्य हमारा है जो इतना परमात्मा ने हमारे ऊपर रहम कर दिया है हमारे दुखों को देखते हुए कि साचा सतगुरु बंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी महाराज को मालिक ने भेज दिया। यह पूर्ण परमात्मा की अवतार है, इनसे नाम दीक्षा यदि नहीं लेते हैं तो दुर्भाग्य है हमारा। इसलिए इनसे नाम दीक्षा लेकर के अपने जीवन को धन्य धान्य बनाएं। मेरे भाई एवं बहनों, यह पूर्ण परमात्मा की अवतार है, यह सर्वेश्वर है, यही जो है सारे ब्रह्मांड की सतगुरु है, यही जो है पूर्ण परमात्मा ही है, पूर्ण परमात्मा है। और पूर्ण परमात्मा को ना पहचान के मनमाना आचरण करने से हमें बहुत दुख हुआ असंख्य जन्मों तक, इसीलिए इस जन्म को हमें नहीं गंवाना है और बंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी से नाम दीक्षा लेकर के अपने जीवन को जो है सफल बनाना है। इतना कहते हुए अंत में यही कहूँगा कि जीव हमारी जाति है, मानव धर्म हमारा, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई धर्म नहीं कोई न्यारा। पूर्व परमात्मा कबीर परमेश्वर की जय, बंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी महाराज की जय।